इस क्वेश्चन में हमें ये टेबल गिवन है, मुझे मोड निकालना है। सिंपल सी बात है, मोड का फॉर्मूला मेरा ये होता है, उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है कि F1 मेरी सबसे बड़ी वैल्यू होती है और ये वाला जो पार्ट है इतना वाला एल के बाद वाला, ये हमेशा पॉजिटिव होता है, ठीक है। अगर आपको नेगेटिव आ रहा है तो कुछ पंगा है मोड के केस में, ठीक है, ध्यान रखना मोड के केस में। ऑलराइट, तो मोड के लिए सबसे पहले हम निकालते हैं, लिखते हैं फॉर्मूला, फिर निकालते हैं मॉडल क्लास। मॉडल क्लास होती है हमारी वो क्लास जिसकी सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी है। तो मुझे 18 दिख रहा है सबसे बड़ा, तो यहाँ पे ये हो गई मेरी मॉडल क्लास। इसकी फ्रीक्वेंसी को हम F1 कहते हैं, मैंने कहा था F1 सबसे बड़ा होता है। अब 0 1 से छोटा होता है तो इसके ऊपर वाली F0, और 1 और 2 1 से बड़ा होता है तो इसके नीचे वाली F2, ठीक है। तो F0 F1 F2 की वैल्यू आ गई। H है मेरी क्लास साइज जो कि होगा 4000 माइनस 3000 यानी 1000, ठीक है। L है मेरी लोअर लिमिट मॉडल क्लास की जो कि होगी यहाँ पे 4000, ये रही 4000। तो बस ये वाली वैल्यूज़ हैं, वैल्यूज़ पुट करते हैं, सॉल्व करते हैं, तो मेरा मोड की वैल्यू ये आती है। फाइनली हम आंसर लिखेंगे, modal run scored by the batsman is इतने रन, ठीक है।